हेलो एवरीवन, जय माता दी। मोस्ट वेलकम है मेरे इस चैनल में आप लोगों का। मैं NEETU KUMAWAT, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसी क्रीम के बारे में बात करने वाली हूँ जो कि हमारे एक्ने, पिंपल्स के स्कार या फिर मार्क्स वगैरह रह जाते हैं अपनी स्किन पे, फेस पे, या फिर हमारे डार्क स्किन हो जाती है जब हम बढ़ते उम्र के साथ साथ हमारी डार्क स्किन हो जाती है, डल सी हो जाती है जब हम सन में घूमते हैं, तेज़ धूप में घूमते हैं तो उसकी वजह से हमारी स्किन डार्क हो जाती है। तो उसको रिमूव करने के लिए क्रीम बनाई हुई है और इस क्रीम का यूज किया जाता है। और ये कौन सी स्किन पे यूज किया जाता है वो भी मैं बताऊंगी। और अपने डार्क सर्कल हो जाता है उस स्किन पे भी इस क्रीम का यूज किया जाता है, जैसे हमारे डार्क स्पॉट वगैरह होता है उस स्किन पे भी इस क्रीम का यूज किया जाता है, क्योंकि ये क्या करता है, एक ब्राइटनिंग क्रीम है, अपनी स्किन को ग्लो करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है ये क्रीम। और कौन सी स्किन पे यूज किया जाता है, पिगमेंटेशन और हाइपर पिगमेंटेशन, मेलाज्मा। देखो को एक्ने पिंपल्स होते हैं ना, वो तो हमारे कुछ टाइम के बाद हम कुछ भी फेस वॉश हुआ या फिर हम कोई क्रीम हुई वो सब लगा के, प्रोडक्ट्स लगा के हम उसको तो रिमूव कर सकते हैं, लेकिन मेलाज्मा इस ये सब हो जाता है ना, उसको हम रिमूव नहीं कर सकते। उस, उसको रिमूव करने के लिए काफ़ी टाइम लगता है और हम सोचते हैं कोई कुछ तो ऐसी क्रीम मिल जाए और उससे हम इस मेलाज्मा और पिगमेंटेशन को, हाइपर पिगमेंटेशन को रिमूव कर सकें। हम सोचते हैं कि नहीं सोचते, तो कौन सी क्रीम है उसके बारे में जानते हैं। तो Skarfix Plus cream है और ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर क्रीम है, बहुत लोग इसको खरीद रहे हैं और काफ़ी लोग इसको क्यों खरीद रहे हैं, क्योंकि ये पिगमेंटेशन और मेलाज्मा जो हाइपर पिगमेंटेशन को रिमूव करने के लिए बहुत ज़्यादा लोग खरीदते खरीद रहे हैं और गोरा होने के लिए भी काफ़ी लोग खरीद रहे हैं। ठीक है, अगर आपको आपकी स्किन में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, आपकी स्किन डार्क है थोड़ी, तो प्लीज़ ऐसी वैसी क्रीम मत खरीदा करो, मत ख़राब किया करो अपनी स्किन को। अगर आपकी स्किन पे किसी तरीके के स्कार, ये स्कार वगैरह है या पिगमेंटेशन है या फिर दाग धब्बा है कोई भी, उसके लिए आप ये सब क्रीम का यूज किया करो। ठीक है, ये कितनी प्राइस की मिलेगी वो जान लेते हैं। तो 15 ग्राम की ये ट्यूब मिलेगी आप लोगों को, क्रीम मिलेगी और इसकी प्राइस है two hundred thirty five rupees है और हर मेडिकल स्टोर में बड़ी आसानी से आप लोगों को मिल जाएगी। और इसको किस तरीके से लगाना है, कितनी बार लगाना है, ये सब भी जानेंगे इस वीडियो में। अब क्या है, ये पिगमेंटेशन को और मेलाज्मा को हल्का ही लाइट करता है ये क्रीम। क्यों हल्का ही लाइट करता है, क्यों ज़्यादा लाइट क्यों नहीं करता, ये इसको जड़ से रिमूव क्यों नहीं करती ये क्रीम, तो इसमें ऐसी क्या है, इसके इंग्रेडिएंट जानेंगे और इंग्रेडिएंट से पता चलेगा कि ये अपनी स्किन पे अच्छा वर्क क्यों नहीं करता। अच्छा वर्क का मतलब ये है कि आपके एक्ने एक्ने पिंपल्स के स्कार है ना, उसको तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ये डीपली जाके आपकी स्किन के जो भी मैल वगैरह जमा होता है उसको निकालेगा और स्किन को ब्राइटनिंग करेगा। पर आपकी पिगमेंटेशन है, मेलाज्मा है, उसको हल्का ही लाइट करेगा, चाहे आप इसको कितने भी लंबे समय तक क्यों ना लगा लो। पर मैं तो एक ही चीज़ कहूँगी कि कोई भी प्रोडक्ट होते हैं ना जो कि आपको लंबे समय तक नहीं लगाना है, तो इसको हल्का ही लाइट करेगा। क्यों करेगा अब जानते हैं इसकी इंग्रेडिएंट्स की इसमें क्या-क्या चीज़ें मिलाई हुई है, क्या-क्या सामग्री डाली हुई है। ठीक है, में है kojic acid dipalmitate with magnesium ascorbic phosphate है इसमें और इन सबसे मिलकर कौन सी क्रीम बनी हुई है? ये क्रीम बनी हुई है। तो ये अपने पिगमेंटेशन मेलाज्मा जो हाइपर पिगमेंटेशन हो उसको हल्का ही लाइट क्यों करता है? क्योंकि मैं आने कोई भी क्रीम में कॉजिक एसिड होता है ना, वो आपके डीपली तक जाके आपके जो दाग धब्बा होता है ना, छाइयाँ वगैरह, पिगमेंटेशन, हाइपर पिगमेंटेशन, मेलाज्मा, इसको जड़ से रिमूव नहीं करता, हल्का ही लाइट करता है। और इसकी क्रीम में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट क्रीम है इसकी और ये आपको दस दिन में ही रिजल्ट दिखाना स्टार्ट कर देगा। अगर आपके एक्ने पिंपल्स के स्कार वगैरह है, डार्क सर्कल है या हल्का फुल्का आपके स्किन पे दाग धब्बे हैं तो उसको लाइट करने में काफ़ी ज़्यादा वर्क करता है। बहुत अच्छी क्रीम है। और जानेंगे इसके साइड इफेक्ट और कितने टाइम तक लगाना है, किस तरीके से लगाना है, वो सब जानते हैं। आप प्लीज़ आप इसको ज़्यादा टाइम तक यूज नहीं करना है क्योंकि आप लोग सोचो कि पिगमेंटेशन को थोड़ा इतना हल्का हो गया, अपनी इतनी लाइट करने लग गई स्किन है ना, तो इससे अपना पिगमेंटेशन पूरा जड़ से ख़त्म हो जाएगा, लेकिन जड़ से नहीं होगा। अब लगाना किस तरीके से, आपको ओनली नाइट में लगाना है ये क्रीम। अच्छे से अपने फेस को गुनगुने पानी से वॉश करके फिर बाद में इसको ड्राई होने दीजिए। सूखने के बाद इस क्रीम को अप्लाई करना है। आँख नाक मुँह से दूरी बना के अप्लाई करनी है, ठीक है। और कुछ लोग क्या कहते हैं, इस क्रीम में भी लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि इसको डे में और नाइट में इसका यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं एक चीज़ सलाह दूंगी क्योंकि डे में क्या होता है, हम धूल मिट्टी में घूमते हैं, उससे धूल मिट्टी चिपकती है अपनी स्किन पे और भी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है, इसलिए मैं ओनली नाइट में यूज करने के लिए बोल रही हूँ। तो आपको ओनली नाइट में यूज करना है अच्छे से फेस वॉश करने के बाद, ठीक है। और इसकी कैप को टाइटली बंद करना है और छोटे बच्चे के लिए यूजफुल क्रीम नहीं है ये। और आपको लगातार कितने टाइम तक लगाना है, रेगुलर बीस पच्चीस दिन तक आप लगा लीजिएगा और डॉक्टर की सलाह है लेकर फिर बाद में यूज करना है, ऐसे नहीं खुद के मन से यूज करना स्टार्ट कर दें। ऐसी गलती कभी नहीं करना, डॉक्टर से बढ़कर कोई नहीं है। वीडियोस देखे ही मत यूज क्या करो कोई भी क्रीम, क्योंकि अपनी स्किन बहुत ज़्यादा अनमोल होती है इसलिए। अब जानते हैं इसके साइड इफेक्ट, अगर वैसे तो इसके साइड इफेक्ट है नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप इस क्रीम को लगा रहे हो किस तरह से इचिंग वगैरह खुजली वगैरह चल रही है या फिर सर दर्द हो रहा है, चक्कर आ रही है, आंखें लाल हो गई, तो प्लीज़ इस क्रीम को हटा दीजिएगा, फेस वॉश कर दीजिएगा, डॉक्टर के पास जाएगा, डॉक्टर को बताइएगा कि इस क्रीम से मुझे इस तरह की प्रॉब्लम होगी, तो डॉक्टर आपको कुछ ना कुछ सलाह ज़रूर देंगे, ठीक है। अब बात, अब बात करते हैं, कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि ये ड्राई स्किन वाले भी यूज कर सकते हैं कि ऑयली स्किन वाले भी इसका यूज कर सकते हैं। आप लोग की ऑयली स्किन है तो आप इस क्रीम का यूज कर सकते हो, ड्राई स्किन है तो भी आप इस क्रीम का यूज कर सकते हो। तो इस क्रीम का आप लोग यूज कर सकते हो। और इस ट्यूब को कौन सी जगह पे रखनी है, ठंडी जगह पे रखनी है, छोटे बच्चे के हाथ नहीं देनी है, ठीक है। इन बातों का आपको ध्यान रखना है, आँख नाक मुँह से दूरी रखना है, इस ट्यूब को नहीं लगाना है आंखों के पास, ठीक है। अगर आप धूप में जा रहे हो इस क्रीम को लगा के, या फिर आपको डे में तो यूज करना ही नहीं है, आप किसी तरीके से आप धूप में जाओ तो अपने फेस को कवर करके जाइएगा। सन वाले बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं, वो सन क्रीम लगा के फिर बाद में घूमिएगा, धूप में ऐसे मत घूमिएगा। तो I hope इस वीडियो के जरिए आप लोगों को थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो ना इस क्रीम के बारे में, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके जरूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और जिन्होंने वॉच किया इस वीडियो को उनको बहुत बहुत thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।